सबसे पहले जॉन जे लॉर्ड ने ballpoint pen का आविष्कार किया था। उनका लेदर का बिजनेस था, जिसमें उन्हें हमेशा लेदर को काटने के लिए लेदर पर मार्क करना पड़ता था। पेंसिल और फाउंटेन पेन से बराबर मार्क नहीं हो पाता। इससे उन्हें प्रेरणा मिली एक ऐसी वस्तु बनाने के लिए जो लिखने में काम आ सके और इसी तरह उन्होंने एक पेन बनाई जिसके अंदर एक छोटी सी मेटल बॉल थी जो कि सॉकेट में रखी हुई है। लॉर्ड ने अपने इस आविष्कार को 30 अक्टूबर 1888 में पेटेंट भी करवाया। पेटेंट की कॉपी आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हो। इस आविष्कार से लेदर पर आराम से लिखा जा सकता था, पर पेपर पर नहीं लिखा जा सकता था। उसके बाद कई लोगों ने उस पेन में कमियां ढूंढकर उसे सुधारा। फाइनली लेस्लो बायरो और उनके भाई ग्यारगी मॉडर्न ballpoint pen का आविष्कार किया। लेस्लो बायरो न्यूज़पेपर एडिटर थे और उन्हें एक ऐसे पेन की आवश्यकता थी जो कि जल्दी से सूख जाए और स्लज भी ना हो। न्यूज़पेपर एडिटर के तौर पर काम करते करते उन्हें यह पता चला कि जो इंक न्यूज़प्रिंट में इस्तेमाल होती है वह जल्दी सूख जाती है और स्लज भी नहीं होती। इन्होंने फिर सोचा क्यों न यही इंक प्रिंट पेन में इस्तेमाल की जाए और उन्होंने यह आइडिया अपने केमिस्ट भाई ग्यारगे के पास लेके गए और फाइनली 1931 में दुनिया को पहली मॉडर्न ballpoint pen मिली। बायरो ब्रदर्स ने अपने इस आविष्कार को पेटेंट करवाया 15 जून 1938 को फ्रांस और ब्रिटेन में। और बायरो ब्रदर्स और उनके दोस्त जुआन जॉर्ज मैन दोनों ने मिलकर बायरो पेन्स की फैक्ट्री ओपन की अर्जेंटीना में। इसलिए आज भी अर्जेंटीना में लोग पेन्स को बायरोम्स कहते हैं। मिल्टन रेनॉल्ड्स ने फिर ऐसी पेन बनाई जिसके अंदर इंक ग्रेविटी की मदद से फ्लो होती हो। यह जानते हुए भी कि यह पेन्स लीक हो सकती है, ऐसी पेन्स बनाना उन्होंने शुरू किया। और फाइनली अक्टूबर 29, 1945 रेनॉल्ड्स रॉकेट नेम की पेन लॉन्च हुई। उस टाइम में एक पेन की कीमत डॉलर ट्वेल्व पॉइंट फिफ्टी, जो कि आज के इन्फ्लेशन रेट्स के हिसाब से डॉलर वन सेवेंटी के बराबर है। इस पेन की एडवर्टाइजमेंट आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो सब्सक्राइब कीजिए facttour चैनल को और शेयर करना ना भूलें।